Ten finger चैनल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा आठ के गणित का प्रश्नावली छह दशमलव तीन का प्रश्न क्रमांक चार का पहले से लेकर पांचवें भाग तक हल करेंगे। प्रश्न इस प्रकार से, अभाज्य गुणनखंड विधि से निम्न संख्याओं का वर्गमूल ज्ञात करें। तो अभाज्य गुणनखंड विधि क्या कहलाती है, आप लोग तो जानते होंगे। अभाज्य संख्याएँ जो होती हैं उनसे जो हम गुणनखंड प्राप्त करते हैं वो कहलाती है अभाज्य गुणनखंड विधि। अभाज्य संख्याएँ क्या क्या कहलाती हैं? ये होती हैं दो, तीन, पाँच, सात, फिर नौ तो भाज्य संख्या है, फिर ग्यारह, तेरह, पंद्रह भी भाज्य है, सत्रह, उन्नीस, तेईस, इस तरह से बहुत सारी हैं अभाज्य संख्याएँ। ये अभाज्य संख्याएँ कहलाती हैं। तो इन संख्याओं का जब हम किसी संख्या में भाग देते हैं बड़ी संख्या में, तो उससे हमें गुणनखंड प्राप्त होते हैं, वो ही कहलाते हैं अभाज्य गुणनखंड। तो हम इसका प्रश्न क्रमांक एक देख लेते हैं। इसमें ये दिया है सात सौ उनतीस। तो इसमें अभाज्य गुणनखंड विधि से ज्ञात करना है तो हम सबसे पहले इसके गुणनखंड निकालेंगे। अब ये देखिए विषम संख्या है तो इसमें हम सब दो से तो भाग जाएगा नहीं, तो हम इसमें तीन से भाग देंगे। यदि तीन से भी नहीं जाता है तो फिर आगे भाग देंगे। इन प्रश्नों करने से पहले आप एक चीज का और ध्यान रखें कि सबसे पहले सबसे छोटी संख्या से ही हमें ट्राई करना है। सबसे छोटी क्या है? दो, उसके बाद आएगी तीन, फिर चार, फिर पाँच। ऐसा नहीं है कि आपने पाँच पहले ले लिया, फिर चार लिया, फिर तीन, इस तरह से नहीं। आप पहले दो से ट्राई करेंगे, नहीं जाएगा तो हम तीन से ट्राई करेंगे, फिर नहीं जाएगा तो चार से या पाँच से, इस तरह से करते जाएँगे। और विषम संख्याओं में तो दो, दो से, दो से चार से भाग जाएगा ही नहीं, तो इसमें हम सबसे पहले भाग देंगे तीन से। तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः, तीन चौको बारह, तीन तीन नौ। पुनः तीन से भाग देंगे, तीन अट्ठे चौबीस, तीन एकम तीन। अभी तीन से भाग जाता जा रहा है तो इसको हम तीन से भाग दे रहे हैं, ये तीन नाम सत्ताईस, और यहाँ पर हो गया तीन तीन नौ, और ये हो गया तीन एकम तीन। तो इस तरह से इसके हमें गुणनखंड प्राप्त हो गए। तो इसको हम आपको दो विधि से बता रहे हैं। पहली तो ये है सात सौ उनतीस बराबर, इसके हम पूरे गुणनखंड लिख लेंगे, तीन गुणा तीन गुणा, ये तीन और तीन छह बार आया है तीन, तो इस तरह से हम इसके गुणनखंड लिख लेंगे। अभी देखिए हमने यहाँ पर वर्गमूल नहीं लगाया है, केवल हमने इसमें यहाँ गुणनखंड लिखे हैं। तो अब यहाँ पर हम दो दो के जोड़े बना लेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में हम सात सौ उनतीस का वर्गमूल निकालेंगे, अर्थात यहाँ वर्गमूल का निशान लगाएँगे। तो ये हमारा हो जाएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन। ये हर एक जोड़े में से एक वापस ले लिया, एक यहाँ पर नीचे लिख लिया। तो इस तरह से सात सौ उनतीस का वर्गमूल जो है वो हो जाएगा तीन तीन नौ और ये नौ तीन सत्ताईस। अब सब बच्चे यहाँ क्वेश्चन करते हैं कि मैम ये जोड़े बनाने के बाद एक, एक उसमें से एक संख्या क्यों बाहर ले लेते हैं। तो देखिए इसका एक ही रीज़न है। जैसे हमने निकाला नौ का वर्गमूल, तो ये होता है तीन। ये तीन कैसे आता है? जैसे हमने लिखा नौ, बराबर ये होता है तीन गुणा तीन। अब हमने इसमें दोनों ओर वर्गमूल लगा दिए। नौ पे भी वर्गमूल लगा दिया और तीन गुणा तीन पे भी वर्गमूल लगा दिया। तो अब ये क्या हो जाएगा? तीन का वर्ग और वर्गमूल का जो मतलब मीनिंग है वो क्या होता है? एक बटे दो की घात। तो इस तरह से ये जो है, ये तीन के ऊपर दो की घात पहले से है और इस पूरे के ऊपर एक बटे दो की घात लग गई है वर्गमूल की। तो इस तरह से ये तीन के ऊपर दो और एक बटे दो की घात का गुणा हो जाएगा। तो दो से दो कट गए, यहाँ पर आ गया तीन। तो नौ का वर्गमूल हो जाता है तीन। ये प्रोसेस इस तरह से होती है। आप लोगों को ये नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं। आप बस इतना याद रखिए कि हम पहले दो दो संख्याओं के जोड़े बनाते हैं और फिर उसमें से एक संख्या बाहर ले लेते हैं तो वो हमारी वर्गमूल कहलाती है। तो सात सौ उनतीस का वर्गमूल हो गया सत्ताईस। ये तो हुई एक विधि, अब इसी की हम दूसरी आपको विधि बताते हैं। इसमें हम क्या करते हैं, शुरू से ही हम सात सौ उनतीस लिखेंगे, इसका वर्गमूल लगाएँगे और ये जो पूरे इसके गुणनखंड हैं, इनको हम रूट के अंदर लिखेंगे, यानी वर्गमूल के अंदर लिखेंगे। तो ये तीन आया था हमारा छह बार, हमने ये छह बार लिख लिया। ये हमने दो दो के जोड़े बना लिए। अब यहाँ पर सात सौ उनतीस का जो वर्गमूल है, वो हो जाएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन। ये वर्गमूल इस तरह से जब निकालेंगे तो जोड़े में से एक बाहर आ जाएगा। तीन के स्क्वायर में से एक तीन बाहर ले लिया तो ये वर्गमूल हट गया उसका, वर्गमूल का निशान। तो इस तरह सात सौ उनतीस का वर्गमूल तब भी सत्ताईस ही आएगा। मुझे ये पहली वाली विधि ज़्यादा अच्छी लगती है तो मैं इसी विधि से सब कुछ बताऊँगी आपको। तो इसका प्रश्न क्रमांक दो देख लेते हैं, इसमें दिया है, चौथे के दूसरे भाग में ये दिया है चार सौ। तो हम सबसे पहले तो चार सौ के गुणनखंड निकालेंगे। हम इसको दो से डिवाइड करेंगे तो ये यहाँ पर आ जाएगा दो दूनी चार, दो शून्यम शून्य। पुनः दो से करेंगे तो ये सौ बार जाएगा, पुनः दो से करेंगे ये जाएगा पचास बार। अभी दो से जब तक भाग जा रहा है देते जाएँगे। अब पच्चीस का तो सबको मालूम है कि पच्चीस केवल पाँच से ही डिवाइड होता है, पचम पच्चीस और ये पाँच एकम पाँच। तो इस तरह से हम इसके सबसे पहले तो गुणनखंड लिखेंगे। ये हो जाएँगे दो गुणा दो गुणा दो, इसमें चार बार आया है दो और दो बार आया है पाँच। अब हम इनके जोड़े बना लेंगे।
तो ये 400 का वर्गमूल निकालेंगे हम। यहाँ पर हमने वर्गमूल का निशान लगा लिया है। ये हो जाएगा हमारा दो गुणा दो गुणा पाँच। ये देखिए, इस जोड़े में से एक बाहर आ गया, इसमें से एक दो बाहर आ गया और इसमें से एक पाँच बाहर आ गया। तो 400 का जो वर्गमूल है वो हमारा आएगा दो दूनी चार और चार पंचे बीस। ये आ जाएगा हमारा आंसर। ऊपर वाले आंसर को मैं बॉक्स में बंद कर रही हूँ। ये सात सौ उनतीस का वर्गमूल था हमारा सत्ताईस। भाग तीन में हमें संख्या देके रखी है एक हज़ार सात सौ चौंसठ। तो हम यहाँ पर एक हज़ार सात सौ चौंसठ के वर्गमूल निकालेंगे। ये देखिए सम संख्या है तो हम इसको दो से भाग करेंगे। ये हो जाएगी दो अट्ठे सोलह, पुनः दो अट्ठे सोलह और दो सत्ते, सॉरी दो दूनी चार। इसको हम दो से भाग करेंगे, दो चौको आठ, दो चौको आठ, दो एकम दो। अब ये चार सौ इकतालीस विषम संख्या आ गई, ये दो से तो भाग जाएगी नहीं, तीन से ट्राई करते हैं। तीन से विभाज्यता का नियम होता है, यदि अंकों का योग तीन से विभाज्य हो रहा है तो फिर वो संख्या तीन से विभाज्य होगी। चार चार आठ और एक नौ, नौ तो तीन से विभाज्य होता है, इसलिए हम इसको तीन से ट्राई कर सकते हैं। आप लोगों को सभी संख्याओं के विभाज्यता के नियम याद करने की जरूरत नहीं है, बस कुछ संख्याओं के याद कर लीजिए। अब जैसे दो तो सम संख्या है तो ये सम संख्याओं से ही विभाजित, सम संख्या को ही इससे विभाजित कर सकते हैं। अब ये जो तीन है तो बस तीन से विभाज्यता का नियम बिल्कुल आसान है। तो ये देख लेते हैं हम, तीन एकम तीन, तीन चौको बारह, तीन साते इक्कीस। ये पुनः तीन से विभाजित हो जाएगी क्योंकि चार और एक पाँच, सात पाँच बारह, तीन चौको बारह और ये तीन नाम सत्ताईस। उनचास का तो पता है सबको, ये सात सतैया उनचास होता है, फिर ये हो जाएगा सात एकम सात। तो एक हज़ार सात सौ चौंसठ के हम सबसे पहले तो गुणनखंड लिख लेंगे। ये है इसमें दो बार दो आया है, दो बार इसमें तीन आया है और दो बार इसमें आया है सात। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सत्रह सौ चौंसठ का वर्गमूल, यहाँ पर दो दो के जोड़े बना लिए तो ये हमारा आ जाएगा दो गुणा तीन गुणा सात। ये हो जाएगा दो तीन छः, छः सात बयालीस। इस तरह से सत्रह सौ चौंसठ का जो वर्गमूल है वो हो जाएगा बयालीस। चौथे भाग में हमें संख्या दे के रखी है चार हजार छियानवे। तो हम चार हजार छियानवे के सबसे पहले तो अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे।
इसको हम सबसे पहले दो से विभाज्य करेंगे। दो दूनी चार, दो शून्य शून्य, दो चौको आठ और ये दो अट्ठे सोलह। पुनः दो से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा दो एकम दो दो शून्य शून्य, दो दूनी चार, दो चौको आठ। अभी दो से जब तक भाग जा रहा है देते जाएँगे। दो पंचे दस, दो एकम दो दो दूनी चार। ये दो दूनी चार, फिर यहाँ पर दो पंचे दस, दो छंग बारह। दो एकम दो दो दूनी चार, दो अट्ठे सोलह। और ये हो जाएगा दो छंग बारह, दो चौको आठ। ये अभी दो से भाग जा रहा है जब तक तो ये दो से भाग देते जाएँगे। ये सोलह दूनी बत्तीस, आठ दूनी सोलह, और यहाँ पर आ जाएगा चार दूनी आठ, और ये है दो दूनी चार, और यहाँ पर दो एकम दो। इस तरह से ये इसके अभाज्य गुणनखंड हो गए। तो इसमें दो कितने बार आया है? ये आया है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह। बारह बार इसमें दो आया है। अब हम इसके अभाज्य गुणनखंड लिखेंगे। चार हज़ार छियानवे बराबर दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो। ये छः बार यहाँ ऊपर की लाइन में लिख लिया, फिर छः बार मैं नीचे की लाइन में लिख रही हूँ। आपके पास जगह है तो आप सीधे लाइन से लिख सकते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब हम इनमें दो दो के जोड़े बना लेंगे, दो दो संख्याओं के। तो अब इसका वर्गमूल हो जाएगा हमारा चार हज़ार छियानवे का। ये हो जाएगा दो गुणा दो, ये देखिए छः जोड़े बन रहे हैं तो इसमें से छः बार दो हमारा बाहर आ जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। यहाँ पर इसको हम लाइन से पार्टीशन कर दे रहे हैं जिससे ये समझ में आता जाए आपको। ये लाइन आपको नहीं खींचनी है, यहाँ पर ये मिक्स ना हो इसलिए मैंने खींची है। तो ये देखिए इन तीन संख्याओं को हम अलग कर ले रहे हैं और इन तीन संख्याओं को अलग कर ले रहे हैं। दो दूनी चार, चार दूनी आठ, ये यहाँ पर भी दो दूनी चार, चार दूनी आठ। ऐसा करने से आपका जो गुणनफल है वो बिल्कुल गलत नहीं हो सकता है। कई बार हम इकट्ठा गुणा करते हैं और एक संख्या छूट जाती है तो गलत हो जाता है। ये हो जाएगा आठ अठैया चौंसठ। तो इस तरह से चार हज़ार छियानवे का वर्गमूल जो होगा वो होगा चौंसठ। इसका पांचवा भाग देख लेते हैं। पांचवें भाग में हमें संख्या दे रखी है सात हज़ार सात सौ चवालीस। तो इसके हम सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड निकालेंगे। ये हो जाएँगे सात हज़ार सात सौ चवालीस हमने यहाँ पर लिखा।
इसको हम पहले दो से भाग करेंगे तो दो तीन छः, दो अट्ठे सोलह, दो सत्ते चौदह, दो दूनी चार। अभी जब तक दो से भाग जा रहा है, भाग देते जाएँगे। दो नाम अठारह, दो छंग बारह, दो अट्ठे सोलह। फिर ये दो से भाग जाएगा, दो चौको आठ, दो अट्ठे सोलह, दो चौको आठ। फिर ये दो दूनी चार, दो चौको आठ, दो दूनी चार। पुनः दो से भाग करेंगे तो ये दो एकम दो दो दूनी चार, दो एकम दो। अब एक सौ इक्कीस का तो सबको मालूम है कि ये ग्यारह का वर्ग होता है तो ये हो जाएगा ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस और ग्यारह एकम ग्यारह। तो इस तरह से ये इसके हमें वर्गमूल मिल गए, सॉरी इसके गुणनखंड मिल गए। तो ये कितने बार आया है दो? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। छः बार आया है दो और दो बार आया है ग्यारह। तो अब हम इसमें लिखेंगे सात हज़ार सात सौ चवालीस के सबसे पहले तो हम गुणनखंड लिखेंगे और दूसरे स्टेप में हम इसमें वर्गमूल लगाएँगे। तो ये छः बार हम लिख लेंगे दो, चार, पाँच और ये छः बार आ गया दो और दो बार आया हमारा ग्यारह। तो सत, सात हज़ार सात सौ चवालीस इसका वर्गमूल हो जाएगा। यहाँ पर दो दो के हमने जोड़े बना लिए हैं। तो एक, दो, तीन बार दो का जोड़ा बना है और एक बार ग्यारह का। तो ये हो जाएगा दो गुणा दो गुणा दो गुणा ग्यारह। दो दूनी चार यहाँ पर लिख लिया, ग्यारह दूनी बाईस ये लिख लिया। तो ये हो गया चार दूनी आठ और ये भी चार दूनी आठ। तो सात हज़ार सात सौ चवालीस का वर्गमूल हो गया अठासी। इस तरह से प्रश्न क्रमांक चार के एक से लेके पाँच भाग तक हल होते हैं। बा, बाकी के जो छठवें से लेके दसवें भाग तक हैं उसके उसके लिए अगले वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, मस्त रहिए। ये प्रस्तुति Ten Fingers चैनल की ओर से थी। देखने के लिए धन्यवाद।